तो फिल्म की शुरुवात में हमें फ्यूजर यानी आने वाला वक्त दिखाया जाता है इंसान जैसा दिखने वाला यी बहुत ही अच्छा रूप है जिनने जेसी इंसान के नाम से जाना जाता है जो सब एक चेवर में सो रही थी स्पेस तक आने के लिए यहाने का उनका मिशन था कि वो लोग एक स्पेशिप जिसका नम एट्रोमिटोस है उसे ढूंडे जो इस सयारे पर बीज़ा था मगर अब उसका कुछ पता नहीं है कि वो कहा है उसके अंदर कोई गरबड़ी भी हो गई थी क्योंकि उस स्पेशिप में ही वो चीज है जिसी जमीन पर लिजा कर सब कुछ चीए कर सकते हैं और फिर बहुत जल्द इन्हें वो स्पेशिप इन्हें एट्रोमिटोस मेल पर जाता है मगर वो दीखती है कि इसमें तो एक काफी बड़ा चीट बना हुआ है उसकी हालत से लग रहा है कि वो जल्द और पर तोट जाएगा इसलिए ये लोग एट्रोमिटोस कोपने स्पेशिप के साथ जोरने के लिए सारी एनर्जी लगा देते हैं जिससे आखिरकार दोनों स्पेशिप अच्छे से जुट जाते हैं एक साथ इस बात की कुशे में एक दूसरे से ताली मारने लगते हैं तो उनका सीनियर उन्हें गुसा होता है और ऐसा करने से मना करता है क्योंकि एसा करने से उंके जेसरी सिस्टम हं खराब духов के हैं और बताती हैं कि हमें एट्रोमिटोस मिल गया है और अब हम उसका कम्पीटर भी चला पा रहे हैं लेकिन हाँ अब से पहले इस कम्पीटर को तेन माँ पहले चलाया गया था जिसके बाद तो वहां से कोई खबर नहीं आई ना ही कोई वहां से जवाब दे रहा है तो इस है कि एट्रोमिटोस के सारे लोग मारे गए हैं जिस पर मैनेजर कहता है कि अगर तुम एट्रोमिटोस को बचाने के लिए अगर कोई मिशन करना चाहते हो तो अपना वक्त ही बरबाद कर रहे हो तुम बस ऐसा करो एट्रोमिटोस पर रखा सारा जरूरी समान ले लो और बस वापिस अपने स्पेशिप में आ जाओ और जो समान तुम्हें बचाकर लाना है वो एक केमिकल का बोक्स है यानि जिसकी मदद से हम जमीन के माहूल को ठीक कर सकते हैं तुम्हें तब तक वहां रहना होगा जब तक तुम उसे हासिल न कर लो इसे लेने में तुम्हें दो साल भी लग सकते हैं अब हम देखते हैं इनकी एक साथी को जिसका नाम आरी से जो अपने कंपेटर पर एट्रोमिटोस की सारे जानकारी निकाल रही होती है एक वीडियो में एट्रोमिटोस का कैप्टन कहता है शुकर है आखिरकार के रुकाफटों की बाद हम यहां से निकल र दीते हैं फिर आखिर में हम जीसी लोगों को ही सब ठीक करना पड़ता है अब चानक से उन्हीं एट्रोमिटोस से तेज गाने की आवाज आने लगती है अभी तक उसका तरवाज़ा बरन था जिससे जैसे उनकर डॉक्टर साथी कोलता है यह सब अपने उपनी गन्स लेकर एट्रोमिटोस की अंदर आ जाते हैं अंदर आते हैं उन्हें दिवारों पर कुछ अजीब तरह की तस्वीरें दिखाए दीती हैं साथे गाना भी वहाँ इतना तीस था कि वो लोग एक दुसरे की आवास भी नहीं सुन पा रहे थे अब तब यह एक रोबोट आकर इन पर ह ज़ी जाते हैं डॉक्टर देखता है कि स्पेशिप का ब्लैक बॉक्स यहां से दिवाब दिया गया है ब्लैक बॉक्स यानि एक ऐसा बॉक्स जिसमें किसी भी स्पेशिप और इसकी फ्राइट के जनकारे रखी जाती हैं साथ ही को कंट्रोल भी किया जा सकता हैं मगर पिर वो किसी तरह वहाँ चल रहे गाने को बन कर दीता है। वो लोग दीखती है कि यहां के प्रेड पोदे काफी बड़े हो गई है। और पर इनी की बेच उन्हें एक इंसान जैसे दिखने वाली रोबर्ट मिलती है। जिसे इसलिए बनाया दिया था ताकि वो यहां एर्टुमेटोस पर आने वले लोगों की मदद कर सकी। वो पर इन से बात करती है। कहती है कि एक इनसान अभी भी एर्टुमेटोस पर जिन्दा है जिसका नाम ट्रेविस है। और पर दूरने पर आईरिस को ट्रैविस मिल पी जाता है, मगर उसकी हालत काफी खराब थी, बड़े बड़े बाल थी, और वो जब जाब बैटा था, उसी देखने से लग रहा था जैसी वो कूमा में है, इसके बाद इनका सीनियर अपने मिशन पर निकल जाता है, इनने जिस मकसिद के लिए वो यहां आई थी, वो था केमिकल बॉक्स को टूर्ण कर वापिस लाना, मगर काफी दूरने पर भी वो उसे यहां मिलता ही नहीं, अभी सारे लोग एक जगा पर एकटा होते हैं, सब कहते हैं कि हमने हर एक जगा पर वो केमिकल बॉक्स डूर्ण डा, लेकिन हमें वो पहें पर भी नहीं मिला, अभी लोग अपने सिस्टम में ट्रैविस के बारे में पता लगवाने लगते हैं, जिससे इने पता चलता है कि ट्रैविस एक इंजिनियर है, अब मज़ीद जांच करने पर उन्हें ट्रैविस के बारे में खास पता नहीं लगता, अब इनका सिनियरी ने बताता है कि बारे से देखने में तो ट्रैविस बिल्कुल ठीक लग रहा है, मगर उसकी दिमाग में काफी गड़बड़यां चल रही हैं, अब इनका कमांडर ट्रैविस से बात करने की कोशिश करता है, मगर वो उसे कोई जवाब नहीं देता, तो इसलिए वो ट्रैविस की जिमेंदारे आरिस को देता है, क्योंकि वो दिमाग की काफी अच्छी डॉक्टर है, अब सारे जनकारे हासिल करने के लिए वो रोबर भी इनकी कोई मदद नहीं कर सकती, क्योंकि एड्रोमिटोस की तरह उसकी भी सारी यादे मिटा दिये हैं, इसी तुराँ डॉक्टर की दोस्त को कमपनी की मेनेजर का मेंसिज मिलता है, जिसमें वो पोच रहा था कि क्या तुम्हें केमिकल बॉक्स मिल गया है, और हाँ मैंने तुम्हें बताना था कि तुम यहां काफी देर तक शायद पसे रहने वाले हो, इसलिए अपने इस वक्त का अच्छी से इस्तामाल करो, और केमिकल बॉक्स को ढूरने में लग जाओ, अब आरिस ट्रैविस के पाल जाकर उसे दोस्ती करने की कोशिश करती है, और पूछती है, कि जो लोग एट्रोमेटोस पर आये थी, उनकी बीच की तालुक दोस्ती कैसी थी, क्योंकि स्पेस में काफे दिन तक रहना इन जीसों पर असर डाल सकता है, अबारिस कमांडर और सीनिर की पाल जाकर उन्हें बताती है, कि मैंने जितने भी सवाल ट्रैविस से किये, उसने मुझे किसी भी बात का जवाब नहीं दिया, मगर जैसी मैंने इस रोबोट लड़की का नम लिया, तो उसके चीरे पर अजीब से बदलाव आने लगी, और इनसानों में ये बात हैरानी वाली नहीं है, कि वो किसी रोबोट को पसंद करनी लगी, खास करके तब जब वो रोबोट इनसान जैसी दिखती हो, और जैसा कि हम जानते हैं कि ट्रेविस एक इनजीनियर है, तो हो सकता है कि उसने इस रोबोट लड़की में बदलाव कर दिये हूँ, अपने मताबिक जिसे वो चाहता है, जिस पर सीनियर कहते हैं कि मैं अब इस रोबोट की जानच करना जाता हूँ, और पता लगवाना चाहता हूँ कि आखिर ट्रेविस और इस रोबोट के बीच में क्या है, और ट्रेविस ने अगर इसके साथ किया है तो क्या किया, जिस पर कमांडर फैसला करती है कि अब सी में थोड़ी थोड़ी दिर के लिए रोबर्ट लड़की को ट्रैविस की पास बेजूँगा क्योंकि ऐसा करके वो लोग सारी बात पता लगवा सकती है जिसमें वो इस रोबर्ट लड़की को चारी की तरह इस्तमाल करेंगी अब कुछ दिर के बाद पोरे स्पेशिप की बिजली चली जाती है और इन्हें पता चलता है कि ट्रैविस तो यहां से बाब गया है और शायद वो अपने साथ एक गन भी ली गया है क्योंकि वहां पे रखी गन गाइब थी अब गन लेकर आईरिस ट्रैविस को डूरने जाती है वो उसे मिल तो जाता है मगर वो देखती है कि ट्रैविस ने मुझपर ही गन तानी होई है इसलिए वो प्यार प्यार से ट्रैविस से बात करने के कोशिश करती है वो जैसे उसे काबू करने वाली होती है कि तब य59 और आखिर ट्रैविस की गढ़ नीचे कर दीता है जिसकी बार ड्रैविस को दुबारा से बंटी बना लिया जाता है आर इस कमांडर से कहे थी है कि जब मैं अपना काम कर रही थी तो तुम बीच में क्यों आई तो मैं मुझ पर मेरी काम पर मेरी तरीकी पर शेक है किया कमांडर बोलता है कि तुम ज्यादा अपना दिमाग मत लगाओ और सिर्फ मिशन के मताबिकी काम करो ठीक है ना उदर जब डॉक्टर और उसकी दोस साथ में थी तो डॉक्टर की दोस बड़ी अजीब चीज़ करती है वो अपनी जैकेट उतारते हुए बोलती है कि यहां एसी के बगार कितनी गर्मी है ना अब उसका ऐसा बरताओ देकर डॉक्टर को काफी जीब लगता है क्योंकि वो एक जैसी इंसान है इसलिए उसे ऐसा कुछ मैसूस नहीं होना चाहिए अब कुछ दिर की बाद इनका पूरा सिस्टम टीए को जाता है जहां तबी पर कंपनी की मैनेजर का मैसिज आता है जिसमें वो कहता है कि तुम्हारा सबसे जुरूरी मिशन उस केमिकल बॉक्स को कैसे पिकर कर डून कर लाना है क्योंकि बाकी सारे चीज़ें तो बात की बात है आईरीस एक बार पर दिवार पर बनें पेंटिंग्स और तस्वीरें देखती है और दुबारा से ट्रेविस की पास जाती है वो इस बार उसे उन पेंटिंग्स और तस्वीरों की ही बात करती है जिसके बाद वो रोबोट लड़की को तुबारा सी ट्रेविस की पास पेशती है खुद वो एक दूसी जगब पर आकर एक चूटी सी कैमरा के जरीए उन दोनों को दीख रही थी वो दीखती है कि ट्रेविस रोबोट के कान में मेंडरिन जुबान में कुछ कह रहा है अब आईरिस अपने सीनियर से बात करने जाती है जहां वो कहता है मुझे याद नहीं आ रहा मैं यहां क्यों आया था और ही काफी जीव है क्योंकि मैं जिसे कभी नहीं भूलता अब सीनियर को मेंडरिन जुबान आती थी इसलिए उसके पास आई थी वो फिर सीनियर को ट्रेविस की कहीं बात सुनाती है मगर क्योंकि ट्रेविस काफी हलका बोल रहा था इसलिए फिल्हान तो उसे कुछ भी समझ नहीं आती इसलिए वो कहता है कि अभी तो मैं इसे समझ नहीं पा रहा ट्रेविस ने तुम्हारी कान में क्या कहा था इसके जवाब में रोबोट कही थी कि उसने कहा था कि हम बेशक एक नहीं हो सकती मगर तुम मेरे दिमाग में हमेशा हो और अब जब ये बात सीनियर को पता चलती है तो वो समझ जाता है कि ये बात गल्द है क्योंकि अब तक रिकॉर्डिंग वो भी सुन चुका था और समझ किया था कि रोबोट किसी वज़े से जोट बोल रही है मगर एक रोबोट ऐसा कैसी कर सकती है क्योंकि रोबोट तो जोट बोलते ही नहीं अभी सब लोग आपस में बात कर रही होती है कि आगर कैसे हम ट्रेविस से अपने सवालों के जवाब हासिल करें सेनियर उसे मार पेट करके जवाब लेने का मश्वरा देता है मगर कमांडर और डॉक्टर ऐसा करने से मना कर दीते हैं क्योंकि वो ऐसा कोई तरीका नहीं अपनाएंगी जिसमें वो ट्रेविस को मारे पीटी अब डॉक्टर की साथ ही बोलती है कि मेरी बातरूम में कोई खराबी हो गई है तो डॉक्टर उसे ठीक करने के लिए चिला जाता है वो जब खराबी ठीक कर दीता है तो उसकी दोस्त से गले से लगा लेती है और अपने साथ रुकने का बोलती है उदर आरेस अभी भी ट्रेविस पर नज़र रखी हुए थी और इस पर ट्रेविस बोलता भी है मगर रिशियन सुबान ने अब इससे पेले कि उसकी बोली हुई बात को कंपुर्टर समझ पाता एट्रोमेटोस हिलने लगता है जिहां तभी उन्हें पता चलता है कि एक जगा का दिर्वाज़ा कूला हुआ है इसलिए इनके स्पेशिप में बाहर की सारी हावा आ रही है कमांडर देखता है कि डॉक्टर अपनी दोस्त की कमरी से बाहर आ रहा है मगर फिल्थाल के लिए वो इस बात को नजर अन्दास करके आने वाली मुसिबत पर दिहान दीता है उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही होती तिये दिर्वाज़ा किस निकोला और वो भी समान वाले कमरे का हुआ क्योंकि वो तो हमेशे ही कफी मजबूती से बंद रहता है दिर्वाज़ा बंद पर ने डॉक्टर रसी पे इनके बाहर जाता है और रसी को कमांडर ने पकड़ा हुआ था वो दिर्वाज़ा तो बंद कर दीता है मगर डॉक्टर की दोस्त रोनी लगती है क्योंकि उसे लग रहा था कि शायद मेरा दोस्त मसीबत में है अब कमांडर तो सही सलामत आ जाता है मगर हवा की प्रेशर से डॉक्टर भी होश हो जाता है इसलिए सीनियर उसे चेक करने उसके जाच करने अपनी साथ ली जाता है वो फिर बताता है कि मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक है इससे बस थोड़े अराम की जुरूरत है फिर ये अपनी नॉर्मल हालत में आज रहेगा इसकी बात कमांडर डॉक्टर की दोस्त को डांटनी लगता है क्योंकि जब उसका बात्रूम ठीक करने गया था तो इसनी डॉक्टर को गले से लगा लिया था वो कहता है कि तुम्हें ये बात अच्छे से याद रखनी चाहिए कि हम आम इनसान नहीं है बलकि हम जेसी इनसान है जो उस्ती करना करीबाना ये सब हमारे लिए नहीं बना थोड़ा ख्याल रखो तुम अरीषब सेनियर से पुछती है कि क्या कोई रोबोट जोट बोल सकता है जिस पर सीनियर कहती है कि हाँ रोबोट जोट बोल सकते है अगर उन्हें किसी बात था जोटा जवाब देने के लिए प्रोग्राम किया जाए तो वैसे अपनी मर्दी से वो कोई जोट नहीं बोल सकते और हाँ मैंने उस रोबर्ट लड़की की जांच की थी मगर मुझे तो उसमी से कोई भी ऐसी प्रोग्रामिंग नहीं मिली अब आरिस दुबारा से अपने सिस्टम पर आजाती है ताकि ट्रेविस की रेशिन जुबान में गई हुई बात को समझ सके मगर तब यहां डॉक्टर की दोस्त आजाती है और बताती है कि ट्रेविस ने जो रेशिन जुबान में कहा है ये तो एक किताब में लिखी गई बात है हमें जिन्दा देकर ये ट्रेविस पता नहीं क्या सोच रहा है कुछ समय नहीं आ रही ये सुनकर आरेस फुरुन ट्रेविस के पाज आती है और उसे बिजली का जिटका लगाती है कहती है कि मुझे लगता है तो मिलकुल ठीक हो बस बिमार होने का ड्रामा कर रहे हो अब की बार इस बात का जवाब ट्रेविस फ्रेंच सुबान में देता है जो आरेस समझ भी जाती है क्यूंकि उसे भी थोड़ी बहुत फ्रेंच सुबाँ आती थी इस बार उसने दुबारा से किसी कीताब का जिकरी किया था डूक्र की दोस्तने एड्रो मेटोस का वो सिस्टम ठीए कर लिया होता है यह देखकर वो रोने लगती है, जिस पर कमांडर उसे तुबारा से डाणता है, कि तम क्या कर रही हो, जीसे हो कर रो रही हो, अब इसे वक्ट डॉक्टर भी यहां आ जाता है, जीसी देख उसकी दोस्त गले से लग जाती है, अब उनको ऐसे देखर कमांडर दुबारा से उन्हें डाणता है, कहता है, कि यह सब तुम दोनों की वज़े से हुआ है, अगर उस दिन तुम दोनों साथ में ना होती, तो तुम्हें पता चल जाता कि समान वाले कमरी कर दर्वाजा खूला हुआ है, और हमें यह सब ना देखना पड़ता, तो इसलिए चिपकना बंद करो और दूर रहो एक दूसरे से, क्योंकि तुम दोनों की गल्ती की वज़े से हम सब मरने वाले थे, वो पर डॉक्टर की दोस्त को कहता है, कि तुम तो सबसे पहले काम करो, तुम जाओ सीनियर के पास अपने जाच करवाने, कि आखर तुम इतने जस्पाते क्यों हो रही हो, वो डॉक्टर को फिर बताता है कि लाग कोशिश के बाद भी जानकारी नहीं मिल रही, पता नहीं, जानकारी यां कहां चली गई हैं, सीनियर डॉक्टर की दोस्की जाच कर रहा होता है, मगर उसे कोई भी गडबड़ी नहीं मिलती, वो पिर सीनियर से पूछती है कि आजकर आपको कुछ अजीब मैसूस हो रहा है, अब भाला की सीनियर को अजीब मैसूस हो तो रहा है, मगर इसकी बवाजूद भी वो ना में जवाब देता है, इधर आइरिस ट्रेविस की फ्रेंच में बोली गई बात की जाच कर रही है, जिसकी बद वो दिवार पर बनी तस्वीरों और पेंटिंग्स पर लाइट मार के देखती है, जहां उसे छुपा हुआ मैसे समझ जा जाता है, वो पुराने जनकारियों को भी देखती है, अब कमांडर उसकी पास आता है, यह पूछने के लिए कि अभी ते तुमें क्या जनकारे मिली है, जिस पर आरिस बताती है कि अट्रोमिटोस तब भी खत्रे में नहीं था, हमारे आने से पहले ट्रेविस अट्रोमिटोस को सबसे बड़े सयारे पर ले गया था, जो काफी कतर नाक था, क्योंकि ऐसा करना उसकी मजबूरी थी, और वो केमिकल बॉक्स जिसे हम ढूरनी आए हैं, उसे लेकर भी अट्रोमिटोस की लोगों की बीच में बैहस हो गई थी, इसलिए मुझे लगता है कि कंपनी के मेनेजर ने हमें केमिकल बॉक्स की बारे में, जो भी बताया है वो सच है ही नहीं, जिसे दीकर आइरिस बताती है कि तो मैं याद है ट्रेविस ने मुझे पर गन तानी थी, तो दुरसल उसने मुझे पर नहीं, बल्कि मेरे पीचे रखी, पाने की फिल्टर मेशीन पर तानी थी, खैर जो भी है, मैं इस नतीजे पर पहुंची हूँ, कि जो भी केमिकल है बहुत खतरनाग है, और पानी से इसका कोई तालुक है, जो हम जैसी लोगों और इनसानों के लिए खत्रा है, जिस पर कमांडर कहते हैं, कि या तो इन से पर कोई सबूत लेकर आओ, साथ ही वो जोर से हसने भी लगता है, जिस वज़े सी आरिस को इतना गुसा आ जाता है, कि वो यहां से चिली ही जाती है, इस तुरान आरिस और सीनियर दोनों के साथ ही अजीब होता है, आरिस का हाथ कांप रहा था, तो सीनियर बातें बोल रहा था, अब डॉक्टर कमांडर को बताता है कि अगर केमिकल बाक्स को स्पेस में छोड़ा होगा तो वो बड़े प्लैनेट की समीन पर जाके गिर गिर गिए होगा मगर तोटा भी नहीं होगा क्यूंगे इस बाक्स को खास से बनाया हुआ था और जनकारी के बगर उस बॉक्स को तोड़ना बहुत ही मुश्किल होगा। इसलिए वो अब भी भी वही सही सलामत हो सकता है। अब सारी हलात को देखते हुए कमांडर ये मनजोरी दे ही देता है कि कैसे भी करके ट्रैविस से जनकारी निकलवाओ। जाही तो फिर उसे मारना ही क्यों न पड़ी। फिर आरिस्ट ट्रैविस की पास आगर पूछती है कि जल्दी बता दो कैमिकल बॉक्स कहा है। वरना सीनियर तुमें बहुत बुरी तरह से मारेगा और लहुरुहान कर देगा। अब पहले तो वो कोई जवाब नहीं दीता। देखता है कि सीनियर रोबोट की हाथ को नुकसान पहुंच आ रहा है। और पिर जैसी वो रोबोट की सर को जटका देकर उसे तोड़ने ही वाला था। तो तब ट्रैविस बोलता है कि रुको मैं बताता हूँ गैमिकल बॉक्स के बारे में। मगर जिब भी उस जवाब को चेक करती हैं तो इन्हीं वहाँ कुछ भी नहीं मिलता। कमांडर बोलता है कि मैं और डॉक्टर नीची जाकर बॉक्स को ढूलते हैं और अपने साथ ले आते हैं जिस तुरान आरिस उस रुबोट को टी करने का समा लेकर ट्रैविस की पास आती हैं और पहले की तरह सवाल जवाब करती रहती हैं प्रैविस बताता है कि मैंने ही लाशों और उस केमिकल बोक्स को उस पड़े प्लैनेट पर बीज़ा था मैंने ही एट्रोमेटोस और इस रुबोट की यादों को मिटाया था मगर आखिर में वेकट को नहीं गदम कर पाया असल में यहाई काफी बड़े गड़ड़ी हो गई थी जिस वज़े से एट्रोमेटोस में यह सब हुआ मैं क्योंकि उस गड़ड़ी को बूल नहीं पा रहा था इसलिए मैंने उसे यहाँ के हर एक डिवार पर बना दिया तकि जो लोग यहाँ पर आएं गड़ड़ी का उन्हें गड़ड़ी पता चल जाएं क्योंकि जो भी गड़ड़ी मसला मसाइल यहाँ पर था वो जुबान से बताया नहीं जा सकता असल में जब उस केमिकल बॉक्स को अंदर शिप में लाया जा रहा था यहनि केमिकल की वज़े से पानी खतरनाक हो गया है और लोग मर रही है मगर मेंजर ने बड़ी असानी से ही हलके से मूँस ही कह दिया कि तुम्हारे पास पानी को फिल्टर करने वाली मशीन है तुम उसके जर्गी पानी को टीकर लो मतलब के पानी की अंदर से केमिकल को निकाल दो जिसका मतलब साफ था कि मेंजर इस बारे में पहने से ही जानता था आगे वो बताता है कि हमानी लोग दो ग्रूप्स में बट गए थे अब वो लोग जो जान गए थे कि ये केमिकल कितना खतरनाक है इसी जमीन पर नहीं ले जाना उन्हें मनेजर के साथियों ने मार दिया और सिर्फ मैं जिन्दा इसलिए बच गया क्योंकि मैं किसी की तरफ नहीं था मगर फिर बचे हुई लोगों को भी कोई मारता जा रहा था अब जिस लैब में जीसी इंसानों को बनाया गया था जीसी में आते हैं वो ठीक हो सके यह सारी बाते सुनकर जैसी आईरिस वहां से जाती है तो ट्रेविस अपने रोबोट को ठीक हैनी में लग जाता है अब डॉक्टर की दोस्त की पास मेनेजर का मेसेज जाता है जो कहता है कि यह मेरा आखरी मेसेज है आगी वो कहता है कि मुझे पता चल रहा है कि तुम लोग अजीबो गरीब सा मेसूस करे रहे हूं क्योंकि तुम्हारे डियाने अब बदल रहे हैं जिने ठीक भी नहीं किया जा सकता और हाँ ट्रेविस ने मिलकुर ठीक बताया है कि इनसानों को मारा जा रहा है इसलिए क्योंकि तुम भी ठेक नहीं हो सकते तो तोड़ी दिल में तुम पागल हो जाओगी इसके बाद वो आपस में बैठकर बात कर रही होते हैं कि क्या किया जाएं जिस पर सीनियर कहते हैं कि हम ऐसा करते हैं ट्रेविस के कौन से कुद को ठीक कर लेते हैं क्योंकि वो भी तो एक इनसान ही है ना मगर एक मुसीबत है ऐसा करने से ट्रेविस ही मारा जाएगा ये सुनकर आइरेस कहती है कि कुछ भी करने से पहले हमें कमांडर और डोक्टर के वापिस आने के इंतिसार करना चाहिए जो नीचे गई है केमिकल बॉक्स को डूरने के लिए अब कुछ दिर की बाद जो वापिस आती है तो आपस में बैटतरी बात चित करने लगते हैं अब तब ही उन्ग है ट्रेविस की एक बताई बात से बता चलता है कि एगांडरो मीटोस पर बाद में जितने में लोग मारे गये थे उनने और किसीने नहीं बलके इस रोबोट नहीं वा रा था एक इसी वक्त रोबोट चाह जाती है और सीनियर पर हमला करकी उसका गला पकर लीती है फिर जैसे सब लोग अपने गर्स लेकर वहां पहुचते हैं तो सीनियर को भी होश बढ़ा देखते हैं जिपकि वो रोबोट तो ट्रेविस को अपने साथ लेकर भाग चुकी थी अब तबी ने कोई आवास सुनाई देती है जिसे डोक्टर चेक करने जाता है मगर जिब वो वापिस आता है तो ये दिकर काफी हरान और दुकी हो जाता है कि उसकी प्यारी दोस्त को उस रोबोट ने मार दिया है अब इस बास से उसे इतना गुसा आ गया था कि आईरिस की मना करने की बवाजूत भी वो अकेला ही रोबोट को डूरने के लिए चला जाता है वो फिर उसे समान वाले कमरे में मिल पी जाती है मगर जहां वो पहने मासूम सी थी चुप चाप सी थी अब वो इतनी तेज हो गई थी कि काफी कतर नाक लड़ने लगती है हलांकि डॉक्टर उसका मुकाबला करता है उसे मारता है मगर वो उस पर भारे पढ़की उसे काफी मारती है और आखरकार उसके जान ही ली लेती है अब आरिस को ट्रेविस पीचे से डूण लीता है और गन से उसको भी होश कर दीता है अब तबीदर कमांडर आकर ट्रेविस पर भी हमला कर दीता है अब जब रोबोट यहां आ दिया है तो हो समझती है कि आरिस भी होश पड़ी है इसी ने उसके पास है गुसरती है मगर असल में तो ये बस इसे पसाने का जियाल था कमांडर ने तो दुरुआसल ट्रैविस को पकड़ा हुआ था ताकि वो रोबोट को कंट्रोल कर सके जिसके बाद कमांडर और आइरिस स्पेशिप की बिजली वरे हिसे पर हमला करती है ऐसा करने से रोबोट पर बिजली गिरती है और वो टोटका गिरने लगती है अब बाद मेर्य कमांडर ट्रैविस को मारने का सोचותा है क्योंकि उसने ये रोबोट में बदलाव किये थी जिस पर वो कहता है कि नहीं मैंने ऐसा कुछ नहीं किया अब तब ही इदर आईरीस अपना फैसला बदल लीती है वो ट्रेविस की बज़ाए कमांडर को ही मार डालती है आरीस पिक बताती है कि 98 फिसद जेसी लोगों में एक गड़बड़ी आई है बज़े हुए 2 फिसद लोगों में मैं भी हूँ जिभी तो मेरी अंदर कोई बदलाव नहीं आया जानता था कि वो इतने कातर नाक हो जाएगी और उसकी प्रोग्रामिंग भी बदल जाएगी इन सब सवालों का जवाब पाने के लिए हमें जमीन पर जाना होगा अब आरीस ट्रेविस को एक छोटे स्पेशिप की जरीए जमीन पर बेशती है यहाँ पर जो भी हुआ वो सब बताने के लिए भी कहती है क्योंकि खुद वो यही रुक कर अपने जया लीना चाहती है खुद को खत्म करना चाहती है वो कहती है कि मैं इसी लाइक हूँ